हेलो फ्रेंड्स, welcome. आज के वीडियो में हम आपको आपकी kurti के दोनों कंधे जोड़ना सिखाएंगे। तो अपने ब्लाउज़ के कंधों को भी आप इस तरह जोड़ सकते हैं बहुत ही professional और साफ़ सुथरे तरीके से। इसमें आपकी जो नेकलाइन के पास की सिलाई है वो इनविजिबल हो जाती है, बहुत ही क्लीन लुक आता है। चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, ये है हमारे दोनों पल्ले, बैक साइड और फ्रंट साइड, और दोनों के नेकलाइन कंप्लीट हो चुके हैं। दोनों पे मैंने बकरम लगा के नेकलाइन कंप्लीट किया है। तो ये देखिए, ये है फ्रंट पार्ट और ये है इसका बकरम, और ये बैक साइड है, ये है इसका बकरम। अब हम इनको कंधों से जोड़े के सो नॉर्मल वे में इस तरह से दोनों कंधों को हम मैच करते हैं और यहाँ सिलाई दे देते हैं। ये भी तरीका ठीक है कंधे जोड़ने के लिए, पर आज मैं आपको दो और तरीके बताऊंगी जिससे और अच्छा रिजल्ट आएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने बैक साइड के बकरम को इस तरह बाहर की तरफ निकालना है और फ्रंट साइड की नेकलाइन को इधर साइड में इस तरह रखना है। ये देखिए, बिल्कुल साइड में हमने रखा है और ये जो बकरम वाला साइड है ये बाहर की तरफ निकला रहेगा बैक साइड का। अब हमने यहाँ पे आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई दे देना है यहाँ तक। मैंने यहाँ पे आधा इंच का निशान भी बना लिया है। तो ये आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हम यहाँ पे अपने कंधे जोड़ लेंगे बिल्कुल नॉर्मल रेगुलर तरीके से। ये देखिए, हमने सिलाई दे दी है और हमारे दोनों कंधे जुड़ चुके हैं। अब ये जो साइड है इसे हम देखिए इस तरह सीधा करेंगे। तो ये देखिए, ये जो फोल्ड है ये अपने आप ही इस तरह हो जाएगा और हमने बस इसको इस तरह फोल्ड करके सिलाई के ऊपर रखना है और यहाँ पे हमने तुरपाई कर देना है। तो देखिए कितना आसान तरीका था और इस तरह आपकी ये कंधे की सिलाई भी नहीं दिखाई देगी और साइड से और पीछे की तरफ से कितना क्लीन लुक आएगा, कितना फिनिश्ड लुक आएगा। तो इस तरह से आप अपने कंधों को पूरा कर सकते हैं बहुत ही क्लीन वे में। एक और तरीका मैं बताती हूँ आपको। तो ये देखिए, इसमें भी ये जो बैक साइड का बकरम है इसे हमने इस तरह निकालना है और फ्रंट साइड की नेकलाइन को हमने अगेन सेम उसी तरीके से बिल्कुल साइड्स में रखने हैं यहाँ पे। ये देखिए इस तरह। अब हमने ये जो बकरम है बैक साइड का इसे घुमा के फ्रंट साइड के ऊपर इस तरह रखना है और यहाँ हमें सिलाई देनी है। ये आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हमने कंधों की सिलाई कर देनी है। ये देखिए सिलाई हमने दे दी है। अब हम इसे जस्ट इस तरह पकड़ के सीधा करेंगे। तो ये देखिए, ये सीधी तरफ से इस तरह घूम जाएगा और ये देखिए, ये है सीधी साइड से इसका लुक। साइड से भी कितना क्लीन लुक आया है ये देखिए।
तो इस तरह से आप अपने कंधों को जोड़ सकते हैं। बहुत ही क्लीन लुक आता है, professional लुक देता है और ये जो नेकलाइन के पास की सिलाई होती है दोनों कंधे जुड़ने की, वो भी नहीं दिखाई देती है इसमें। तो ये भी एक आसान तरीका है। ये देखिए, यहाँ पे हमने तुरपाई दे के इसको कंप्लीट कर लिया है। अब आप अपनी नेकलाइन में रेगुलर तरीके से तुरपाई करके उसे पूरा कर लीजिए। तो ये दो तरीके हैं अपने कंधे को जोड़ने के लिए, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही इजी हैं और बहुत ही क्लीन लुक देते हैं, साफ़ सुथरा काम लगता है। उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। इस वीडियो से कुछ नया सीखा होगा आपने। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे पेज को ज़रूर लाइक करिएगा। मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.